नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है इसकी properties, जो कि देखिएगा कि क्या है इसमें। देखिए कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है, चाहे आप ए कोई भी सेट ले लो उस पर ए यूनियन, यानी कि यहाँ पे फर्स्ट जो प्रॉपर्टी है वो देखिएगा क्या है कि फर्स्ट जो प्रॉपर्टी है वो अपने पास है A union B equal to क्या है, बी यूनियन ए। इसका मतलब क्या है कि आप किधर से भी ले लो, यानी यूनियन को पहले या तो बी के साथ आपका ए का यूनियन ले लो या फिर ए का बी के साथ यूनियन ले लो, दोनों बात एक ही है। कैसे भाई, ए सेट क्या होगा अपने पास, यहाँ पे जो ए सेट आएगा वो वन टू लेट कर लो, वन टू ये, और जो बी सेट आएगा वो उसके अंदर देखिएगा कि थ्री फोर फाइव है। तो यहाँ से देखिएगा कि आप क्या करने वाले हो, ए यूनियन बी। अब आप ए यूनियन बी कैसे लिखोगे इसके लिए, ठीक है, तो ए यूनियन बी का मतलब जो दोनों में हो तो वन और टू, यानी कि ए ए वन टू, फिर यहाँ पे देखिएगा कि फोर और फाइव, फिर इसके अंदर कॉमन एलिमेंट थ्री, तो ये आया ए यूनियन बी। अब आप क्या करोगे, इसका ये तो आया अपने पास कौन सा एल एच एस। अब आप क्या करोगे, आर एच एस देखेंगे। आर एच एस में क्या है भाई, बी यूनियन ए है, ठीक है। बी यूनियन ए का मतलब भाई बात तो एक ही है भाई, बी के साथ ए का यूनियन क्या करोगे, पहले यार आप ये ले लो, कुछ भी दिक्कत नहीं होगी, फोर थ्री फाइव, यानी कि दोनों में पहले तो देखिएगा कि डिस्टिंक्ट एलिमेंट देख लो, पहले यही काम करेंगे, जब भी यूनियन लिखेंगे पहले हम डिस्टिंक्ट एलिमेंट देखेंगे, लास्ट में हम क्या लिखेंगे, कॉमन एलिमेंट लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा कि फोर और फाइव है, फिर यहाँ पे क्या आएगा वन टू, और यहाँ पे देखिए कॉमन एलिमेंट क्या है थ्री। अब अपने को ये तो पता है ना कि यहाँ पे क्या होता है कि जो ऑर्डर होता है वो मेंटेन रखना कोई ज़रूरी नहीं है, यानी कि सेट के अंदर कोई भी ऑर्डर हो सकता है, बट ये दोनों क्या है भाई इक्वली तो हैं, क्या है ये दोनों इक्वली तो हैं, इसका मतलब एल एच एस और आर एच एस इक्वल है। इसी प्रकार ये एग्जाम्पल लेके आपको सारी properties देखनी है, सारी की सारी एक ही बात बोलती हैं, ठीक है। कहीं पे आपको देखिए सेकंड और तो क्या है भाई, यहाँ पे क्या आएगा देखिए सेकंड में अपने पास देखिएगा कि तीन प्रॉपर्टियाँ आ जाती हैं, यानी तीन सेट आ जाते हैं, सॉरी। तो वहाँ पे कैसे करते हैं भाई, ए यूनियन बी है यूनियन सी है, तो यहाँ से कैसे अप्लाई करते हैं वो बातें हैं, <coughs> सॉरी। तो यहाँ पे देखिएगा सेकंड, यहाँ पे देखिएगा कि सेकंड सेकंड में हम क्या करते हैं, देखिए एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जैसे हमारे पास मल्टीप्लिकेशन एडिशन में होती थी उसी तरीके से कि पहले हम दो के ऊपर यूनियन कर लें फिर तीसरे पे कर लें, वही बात है कि पहले हम ए पहले इन अगले वाले दो के ऊपर यूनियन का कर लें और जो अपने पास जो ए है उसके ऊपर कर लें, बात एक ही है, ठीक है। इसी के बाद में देखिएगा तो ये सारी properties है जो कि हम आगे आने वाले क्वेश्चन में सीखते जाएंगे। और ये जो देखिएगा कि ए यूनियन बी है, ये वाली प्रॉपर्टी यदि यूनियन है फाई है, फाई के साथ आप यूनियन लोगे वो एलिमेंट जो दोनों में हो, ठीक है ना, वो लेने हैं। तो अपने पास देखिए फाइव के पास तो कुछ होता नहीं है, ओनली फाइव होता है, और इसमें क्या होता है ए, तो इक्वल क्या आता है, ए ही आता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, लॉ ऑफ आइडेंटिटी। यानी कि क्या करते हैं, जैसे कि हमारे पास क्या होता है वहाँ पे, जैसे एडिशन के अंदर आइडेंटिटी एलिमेंट कौन सा होता था कि वो होता था जीरो। यदि किसी भी नंबर में हम जीरो को ऐड करेंगे तो दुनिया का वही नंबर है वो हमें सेम नंबर दे सकता है, सही है ना। उसके अलावा कोई भी नंबर नहीं है कि वो हमें सेम नंबर दे। इसी प्रकार यहाँ पे भी फाइव है कि जो यूनियन करने पर हमेशा क्या देगा, ए देगा, ठीक है। इसी में देखिएगा कि A union B equal to क्या है कि ए, कि जब भी हम क्या करेंगे कि दो सेम सेट्स का यूनियन करेंगे तो वो हमेशा ही ए देगा, जो कि आइडेम्पोटेंट रूल कहता है, जिसको आइडेम्पोटेंट क्या बोलते हैं, रूल। यानी कि ऐसे, यानी कि हम क्या बोलते हैं, ऐसे नंबर्स जिनको हम क्या करें कि उनका देखिएगा कि वन एक आइडेम्पोटेंट एलिमेंट और जीरो भी एक क्या है, आइडेम्पोटेंट एलिमेंट बोल सकते हैं, क्योंकि जीरो प्लस जीरो करोगे तो क्या आएगा आपके सामने, जीरो ही आएगा, ठीक है। वो एडिशन के रेस्पेक्ट में अपने पास क्या हो गया, एक आइडेम्पोटेंट एलिमेंट आ गया। और यदि मल्टीप्लिकेशन में देखना चाहोगे तो जीरो और जीरो और वन और वन दो क्या है, आइडेम्पोटेंट एलिमेंट है। आई बात समझ में? इस प्रकार से यहाँ पे यूनियन का मतलब यदि हम जस्ट ये समझें तो एडिशन ही समझ सकते हैं, यानी कि लाइक ए फील लेने के लिए एडिशन जैसा होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से तो यहाँ पे लॉ ऑफ यूनियन बोलते हैं, यू बोलते हैं, ठीक है। इसको देखिएगा कि यू, अब देखिएगा कि इसको क्या बोलते हैं, यदि हमारे पास देखिएगा कि कोई Universal Set है, यहाँ पे ये थोड़ा सा देखिएगा कि ये अपने पास क्या है, अपने पास ये एक Universal Set है और ये इसका यूनियन है, ठीक है। दोनों को रीड आउट सही करना है यहाँ पे, ठीक है। ये एक यूनियन का साइन है, एक Universal Set है। अब Universal Set का यूनियन किसी, किसी भी सेट के साथ करेंगे तो वो तो हमेशा यूनियन ही देगा ना, ठीक है। यूनियन क्या होता है, बड़ा सेट होता है किसी भी ए सेट के साथ, ए सेट से, तो वो क्या होता है, बड़ा। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे क्या देखोगे कि मैं आपको इसी में देखिएगा कि कौन सी प्रॉपर्टी अपनी फिफ्थ नंबर की प्रॉपर्टी है, जिसका Universal Set आप देखिएगा कि क्या है कि ले लो वन टू थ्री से लेके हंड्रेड तक के नेचुरल नंबर ले लो, ठीक है, वन टू थ्री हंड्रेड। और इसी में ए सेट ले लो आप, क्या ले लोगे, वन टू थ्री फोर और फिफ्टी तक के एलिमेंट ले लो। तो आप क्या करोगे, ए यूनियन बी, यानी कि ए यूनियन क्या कर लो, यू कर लो, तो आपके सामने कौन सा एलिमेंट आएंगे भाई, दोनों में हो। पहले तो हम क्या करते हैं, डिस्टिंक्ट एलिमेंट लिखते हैं। डिस्टिंक्ट एलिमेंट कौन से होंगे, फिफ्टी टू से लेके ये वाले हंड्रेड तक। फिर इसके बाद में जो कॉमन एलिमेंट है वो आ जाएंगे अपने वन टू थ्री और ये कितने तक आ जाएंगे, फिफ्टी तक। तो ये टोटल एलिमेंट आए कि नहीं आए, वही अपने पास देखिएगा कि ये किसके आ, किसके इक्वल आ गया, Universal Set के इक्वल आ गया, ठीक है।